मनिपुर में Education Document में नाम कैसे बदलें? क्या आप मनिपुर में रहते हैं? और क्या आपके Education Document में आपका या आपके माता पिता का नाम गलत हो गया? और क्या आप मनिपुर में अपने Education Document में नाम बदलना चाहते हैं? अगर हा, तो आपका हमारे चैनल में स्वागत है. इसलिए पूरी जानकारी के लिए आप इस विडियो को पूरा देखिए. Education Document में नाम बदलने के लिए सबसे पहले आपको अपना एक गजट बनवाना होगा. गजट एक कानूनी दस्तावेज है. इसको बनवाने के लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा. पहला एफिडेविट बनवाना. एफिडेविट बनवाने के लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा और उनको नाम बदलने की सारी जानकारी देना होगा. दूसरा समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना समाचार पत्र में प्रकाशन भेजने के लिए आपको अपने राज्यके भाशा के समाचार पत्र और अंग्रेजी भाशा के समाचार पत्र को सिलेक्ट करना है और उसमें नाम बदलने की सारी जानकारी लिखकर प्रकाशन भेज देना है तीसरा नाम बदलने का आवेदन पत्र बनवाना इसको बनवाने के लिए भी आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा और उनको नाम बदलने की सारी जानकारी देनी होगी जब आपके ये तीनों दस्तावेज बन जाएंगे, फिर आपको इन ही तीनों दस्तावेजों को गजट आफिस जो दिल्ली में स्थित है वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए अपलाई कर देना है फिर तीस से चालीस दिनों के अंदर आपका गजट गवर्नमेंट की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा जहां, जहां से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं जब आप अपना गजट डाउनलोड कर लेंगे, फिर आपको अपना गजट पुराना एजुकेशन डॉक्यूमेंट लेना है और आपने जिस बोर्ड से पढ़ाई की है, उस बोर्ड ऑफिस में जाकर जमा कर नाम बदलने के लिए सूचित कर देना है फिर कुछ ही दिनों में आपके एजुकेशन डॉक्यूमेंट में नाम बदल दिया जाएगा हमें उम्मीद है कि इस विडियो में बताई गई पूरी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी लेकिन अब भी अगर आपको कोई दिक्कत वाली बात लग रही है या फिर अगर आप चाहते हैं कि आपके एजुकेशन डॉक्यूमेंट में नाम बदलवाने में हम आपकी हिल्प करें तो आपके स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर काल कर आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं